अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं भुनी हुई moong ki dal। तो ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो इसके लिए देखिए हमने ली है ये moong ki dal एक कप। तो ये देखने में कुछ इस तरह की होती है। ये बिना छिलकों की है, इसमें कि छिलके वाली भी होती है बट हम इसको बिना छिलकों वाली से बनाएंगे। तो इसको हमने एक कप दाल ली है और पानी में डालकर एक घंटे के लिए भिगो दिया था। तो भीगने के बाद देखिए ये कुछ इस तरह की हो गई है और इसको अगर हम नाखून से दबाएंगे तो ये देखिए आसानी से टूट रही है, यानी आधी गल चुकी है। तो देखिए दाल को हम लेंगे और सबसे पहले कुकर में डालेंगे। आप चाहें तो इसको पैन में भी बना सकते हैं, ये बहुत जल्दी गल जाती है, बट कुकर में थोड़ा और ज़्यादा जल्दी बन जाएगी, तो इसलिए हमने कुकर लिया है। तो ये दाल सारी हम एक कुकर में डाल देंगे और इसमें इतना पानी डालेंगे बस गलने भर का, जिसमें ये गल जाए। तो इसके लिए हमने ये कुछ पाउडर मसाले लिए हैं, जिसमें हमने लिया है ये एक टेबल स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर है, डेढ़ टी स्पून हल्दी पाउडर है और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है। तो ये सारे मसाले इसमें हम डाल देंगे। ये बहुत ही सिंपल मसालों से और बहुत ही आसानी से बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। इसके लिए हमें कुछ अलग से ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं कि पहले हम बघारें फिर उसके ऊपर से अलग से तड़का लगाएं। ये ऐसे ही बनाएंगे आप तो बहुत ही मज़े की बनेगी। तो इसको हम सारे मसालों को पहले एक बार स्टर कर देते हैं, चला देते हैं ताकि नमक और मसाले सारे ठीक से अच्छे से उसमें मिल जाएं। तो बस इसको हमें बस इतना ही चलाना है और इसका लिड लगाकर इसमें दो विसिल दिला लेनी है। तो बस दो विसिल इसमें हम दिला लेंगे। देखिए दो सीटियाँ आ चुकी हैं। अब इसको खोल कर हम देखते हैं तो देखिए दाल हमारी गल चुकी है। तो देखिए ये इस तरह से, अगर आप चाहें तो इसको इतना भुना रखें और आप चाहें तो इसको थोड़ा लिक्विड में भी कर सकते हैं। पानी खौला के डाल दीजिएगा, थोड़ी पतली हो जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे हमने कुछ हरे मसाले लिए हैं, जिसमें हमने लिया है सबसे पहले ये बघार का मसाला है, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी इलायची और तीन से चार लौंग है। इसको हम सबसे पहले बघार में डालेंगे। यहाँ पर हमने लिया है एक मुट्ठी हरा धनिया, तीन से चार हरी मिर्चें, इसको बारीक चॉप कर लिया हमने, और एक छोटा प्याज लिया है, इसको स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो चलिए फिर इसमें तड़का लगाते हैं दाल में। इसके लिए हमने एक पैन लिया और उसको गैस पर रख दिया है और इसमें हम करीब पाँच चम्मच देसी घी डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर तेल भी ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, और आप चाहें तो इसमें आधा तेल और आधा घी भी ले सकते हैं। और या चाहें अगर पूरे घी से बघारेंगे तो ये दाल बहुत ही खुशबू की खुशबूदार बनती है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने मसाले सबसे पहले अपने इसमें घी में डाल दिए हैं और इनको थोड़ा स्टर कर देंगे। इससे पहले डालने से इसमें अरोमा बहुत ही अच्छा आता है। प्याज इसमें पहले ना डालिएगा, पहले मसाले डालिएगा। तो देखिए एक सेकंड के लिए, दो तीन सेकंड इसको हम चला लेंगे, उसके बाद फिर हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो जो हमने स्लाइसेस करके रखे थे इसको हम इस तरह से चम्मच से चलाते हुए धीरे आंच पे ही, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच ना रखिएगा, इसे हमें गोल्डन फ्राई करना है। तो इस तरह से चलाते हुए हम अपनी प्याज़ों को गुलाबी कर लेंगे। तो जब तक हमारी प्याज तलती है तब तक अपनी दाल देख लेते हैं। तो ये देखिए हमने एक पैन ले लिया है। अब हम अपनी दाल को इसमें निकाल लेते हैं, ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए दाल हमें कुछ गाढ़ी लग रही थी तो हमने इसमें थोड़ा सा पानी खौला के डाला है। इस तरह से हमारी दाल तैयार है।
तो इस पर हम हम धनिया पत्ती और हरी मिर्चें गार्निश कर देते हैं। अगर हरी मिर्चें टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो अगर थोड़ा चटपटा जिनको खाना हो तो हरी मिर्चें अलग से डाल सकते हैं, ताकि वो अगर थोड़ा चटपटा चाहिए तो वो खा सकते हैं, नहीं चाहिए तो डिस्कार्ड कर दीजिएगा। ऊपर से हरी धनिया भी हमने डाल दी है। तो देखिए हमारी प्याज भी अब लाल हो चुकी है। तो बस हमें ऐसे ही कलर चाहिए। अब हम अपनी गैस बंद कर देते हैं और अपनी दाल पर तड़का लगा देते हैं। तो ये देखिए दाल हमारी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें ही अपना तड़का लगा देते हैं और प्याज़ों को इसमें डाल देते हैं। ये बहुत ही सिंपल दाल बनती है, बट खाने में ये बहुत ही मज़े की लगती है। एक मरतबा इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। तो ये लीजिए बन के तैयार है हमारी moong dal. आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इंशाअल्लाह अगली रेसिपी में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।